हेलो आपका हमारी चैनल एवी सी कॉम्प्टीशन में स्वागत है आज मैं आपको संख्या पतिती का पार्ट थर्ड पढ़ाने जा रहे हूं जिसमें आपको किसी संख्या की पावर दी हो तो उसमें किसी संख्या से भाग देने पर सेश क्या वस्ता है मैं आपको बताऊंगे स की पावर थाइटीवन को तीन से भाग देने पर सेश क्या हुआ सबसे पहले इसके लिए मैं आपको कुछ बेसिक रूल बता देती हूं यदि पावर आपकी सम हो तो पावर को हम क्या बना लेंगे दो या चार बना लेते हैं ठीक है और यदि पावर बिसम हो तो पावर को बन या थ्री बना लेते हैं आप सवाल देखिए आपको सवाल देखने पर जादा अच्छे से समझ में आएगा यदि दो की घात 31 को तीन से भाग देने पर सेश क्या है तो यह हम बेसिक रूल के आधार पर ही करेंगे यहां देखें आप यह आपकी पावर कैसी है बिसम है तो यदि हम इस टू की पावर को कितना लिखते हैं बन कितना हो जाएगा आपका तू है यह क्या तीन से डिवाइड होगा नहीं होगा तो यहां पर क्या आजाएगा आपका नौट डिवाइदेड अब हम 2 की पावर को कितना बना लेते हैं ? 3 तो यहाँ आपका कितना हो जाएगा ? 2 दूनी 4, 4 दूनी 8, अब यह 3 से divide होगा ? क्या ? हाँ होगा , तो यहाँ पर कितना आएगा आपका ? 3 आप इसको 3 से divide करते है तो आपका सेज कितना बच्छरा यहाँ पे दो तो यहाँ पे आपका आंसर क्या आएगा नैस्ट कोशन देखें यदि आपको दिया है टू की पावर बाईस को नो से भाग देने पर आपका सेज क्या बचता है तो यहाँ आप सबसे पहले इसकी पावर को देखें, पावर कैसी आपकी सम है, तो हम क्या लेंगे, दो और चार बना लेते हैं, तो यदि आप टू की पावर, टू लोंगे, तो कित्ता हो जाएगा यहाँ पे आपका, फोर, यह डिवाइड होगा क्या, नहीं होगा, नो, अब हम क्या ल होगा क्या, होगा, यह लिवाइड करते हों, तो यहाँ पे आपका कित्ता बचेगा, नो, तो आपका सेच क्या बचेगा, यहां पे, पुस्थ अति यह क्या होगा आपका सब्स्यक्थ, ठीक है, अब आप आगे देखें, आपको दिया है, 17 की पावर दिए है, को दो 200 को 18 से भाग देने पर से इस क्या बचता है तो यहां देखें आप सबसे हैले पावर के आइसे आपकी सम है यादि आपकी पावर सम है तो आप इसको 17 की power को क्या लोगे 2 या 4 बना लोगे तो यहां पर आप 17 की power को कितना ले रहे हो 2 तो यहां पर 17 कितना होगा आपका 2089 अभी 18 से divide हो जाएगा हाँ हो जाएगा divide कर दें आप 18 become 18 कि अठारा चिंग एक सो और कि तब अच्छा आपका सेश एक तो यहां पर आपका क्या अंसर आएगा एक जो वह आपका सेश है नेस्ट कोशन देखें आप यहां आपको दिया है 25 की पावर दिया है आपको 25 को 26 से भाग देने पर सेश क्या है तो आपका यहां देखें इसकी पावर कैसी दी है आपको विसम दी है तो यदि हम 25 की पावर को 1 लिखते हैं तो कितना हो जाएगा आपका 25 26 से डिवाइड होगा क्या नहीं होगा अब क्या ले ले हम यहां पर 25 की पावर को 3 लिख लें तो यदि आप 25 का तीन वार इंटू करते हों तो 25 का वर्ग होता है 625 और 25 का क्यों होता है 15 626 625 अब यह क्या 26 से डिवाइड हो जाएगा हां हो जाएगा यदि से हम 26 से डिवाइड करते हैं तो आप इसे 26 से डिवाइड करोगे तो 26 चिंग होते हैं 156 अब यहां पर 25 तो आपका यहां पर सेज क्या बच रहा है 25 यह होगा आपका आंसर आपको हमारी आपको हमारी यह ट्रिक समझ में आई होगी आप आज के लिए बस इतना है आप हमारी वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और हमारी चैनल के सपोर्ट करें आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद हैं